जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोगों का स्वागत है defence update के और एक फ्रेश एपिसोड में। दोस्तों, आज के वीडियो का पहला अपडेट, कैसे BrahMos मिसाइल के खिलाफ मॉडर्न एयर डिफेंस सिस्टम नाकाम है। हाल ही में ब्रह्मोस एरोस्पेस के पूर्व चेयरमैन Dr Sudhir Mishra की तरफ से इंटरव्यू देते हुए बताया गया है कि किस तरीके से जो BrahMos मिसाइल है ये अभी भी मॉडर्न एयर डिफेंस सिस्टमों के लिए अनबीटेबल है और खाली इतना नहीं बल्कि आने वाले दशक में भी ये इसी तरीके से अनबीटेबल रहेगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि BrahMos मिसाइल को करीबन आज से बीस साल पहले तैयार किया गया था और ये बीस साल के अंदर दुनिया के कई सारे देशों के तरफ से नए और मॉडर्न एयर डिफेंस सिस्टमों को तैयार किया गया है, लेकिन उन एयर डिफेंस सिस्टमों के लिए भी BrahMos मिसाइलों को काउंटर कर पाना नामुमकिन है। हालांकि दोस्तों, इस बीस साल के अंदर BrahMos मिसाइलों के कई तरीके के अलग वेरिएंटों को भी बनाया गया है, जिनमें एक्सटेंडेड रेंज BrahMos से शुरू करके एयर लॉन्च BrahMos भी शामिल है और इन मिसाइलों के ताकत में भी बढ़ोतरी किया गया है। फिलहाल जो एक्सटेंडेड रेंज BrahMos है ये आठ सौ किलोमीटर के टारगेट को हिट करने का कैपेबिलिटी के साथ है और करीब करीब बताया यह भी जा रहा है कि नए मिसाइलों का रफ्तार मार्क फोर पॉइंट फाइव होगा। BrahMos मिसाइलों के जो रफ्तार है यही इसका खासियत है, जबकि इसके लो प्रोफाइल होने के कारण इसे डिटेक्ट कर पाना भी काफी मुश्किल होता है। हालांकि अगर डिटेक्ट हो भी जाता है तब भी एयर डिफेंस सिस्टमों के लिए इसके रफ्तार के कारण इसे मार गिरा पाना नामुमकिन है। दोस्तों, नेक्स्ट अपडेट, पाकिस्तान के बॉर्डर के नजदीक P eight I. Report के मुताबिक गुरुवार के दिन इंडियन नेवी के P eight I long range maritime aircraft को पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक, मतलब लाइन ऑफ कंट्रोल से लग के इंटरनेशनल बॉर्डर के नजदीक उड़ान भरते हुए देखा गया था। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि जो एयरक्राफ्ट है ये असल में श्रीनगर के एयरपोर्ट से उड़ान भरने के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल से लग के उड़ान भरा और उसके बाद जम्मू से अमृतसर और फिर राजस्थान के बीकानेर तक उड़ान भरा और बीकानेर से ये सीधा न्यू दिल्ली के एयरपोर्ट में आके लैंड किया। दोस्तों, P eight I असल में नेवी के एक मेरीटाइम सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट है, जिसमें synthetic aperture radar, inverse synthetic aperture radar, electro optical instrument से शुरू करके इंफ्रारेड और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डोमेन को काउंटर करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट भी है। हालांकि ये पहला बार नहीं है जब इस तरीके के एयरक्राफ्ट को लैंड बॉर्डर में डिप्लॉय किया गया हो। इससे पहले लद्दाख के क्राइसिस के समय भी इसका डिप्लॉयमेंट हुआ था। दोस्तों, नेक्स्ट अपडेट, चाइना के दोयम दर्जे के इंजनों का इस्तेमाल पाकिस्तानी सबमरीन में। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के द्वारा चाइना से जो आठ सबमरीनों को परचेज किया जा रहा है, इसमें चाइना की तरफ से चाइनीज मेड C H D six twenty इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि एक तरीके का ऐसा इंजन है जो काफी नॉइज पैदा करता है। यूरोपियन यूनियन के देशों की तरफ से चाइना के ऊपर प्रतिबंध लगाने के कारण चाइना एम टी यू के इंजनों का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है, जिस कारण चाइना की तरफ से एम टी यू के ही इंजनों के कॉपी किया हुआ वर्जन का इस्तेमाल पाकिस्तानी सबमरीनों में किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, इन इंजनों के साथ चाइना अपने सबमरीन को थाईलैंड को भी बेचने का प्रयास किया था, लेकिन थाईलैंड की तरफ से इंजनों को रिजेक्ट करते हुए संपूर्ण सबमरीन के डील को ही रिजेक्ट कर दिया गया है। पर दोस्तों, पाकिस्तान के सामने फिलहाल कोई चारा नहीं है, जिस कारण पाकिस्तान मजबूरी से चाइना के इन इंजनों के साथ ही सबमरीनों को हासिल कर रहा है। और दोस्तों, ऐसे नॉइज पैदा करने वाले इंजनों के कारण जो सबमरीन है ये पानी के नीचे काफी अधिक सिग्नेचर जनरेट करता है, जिससे कि सबमरीन डिटेक्ट होने का संभावना भी अधिक होता है। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट, रशिया की तरफ से लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर को वापस लेने का दावा।
आप सबके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में रशिया के लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के एक पॉलिटिकल अधिकारी के तरफ से बयान देते हुए बताया गया कि रशिया को लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर को चाइना से वापस खरीद लेना चाहिए। और दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर है ये असल में सोवियत जमाने में रशिया के लिए बनाए जाने वाले वैराग एयरक्राफ्ट कैरियर है, जो कि सोवियत यूनियन टूटने के बाद यूक्रेन को मिला था। रशिया के इस पॉलिटिकल अधिकारी का यह भी कहना है कि यूक्रेन के द्वारा इस एयरक्राफ्ट कैरियर को औने पौने दाम पे चाइना को बेच दिया गया है, जो करीबन कुछ बॉटल वॉडका या फिर स्क्रैप का ही मूल्य है। और इसे देखते हुए अब रशिया को इस एयरक्राफ्ट कैरियर को चाइना से वापस खरीद लेना चाहिए और अपने बेड़े में उनके ही पार्टी के फाउंडर व्लादिमीर ज़िरिनोव्स्की के नाम पे शामिल कर लेना चाहिए। उनका यह भी कहना है कि इस एयरक्राफ्ट कैरियर को रशिया के फ्लैगशिप के रूप में बनाया जा रहा था और इसीलिए भी इसे वापस लेना चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से इनॉग्रेट किए जाने वाले नया Helicopter Factory. रिपोर्ट के मुताबिक तेरह फरवरी के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा defence PSU Hindustan Aeronautics Limited के नए हेलीकॉप्टर यूनिट को तुमकुरु में इनॉग्रेट किया जाएगा। यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो Helicopter Factory है ये छह सौ पंद्रह एकड़ के जमीन पे बना हुआ है और इसके फेज वन को फिलहाल ऑपरेशनल किया जाएगा। फेज वन में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से शुरू करके structural assembly, final assembly line से शुरू करके helipad, fighter hangar, ATC, equipment hangar, admin building और अन्य फैसिलिटी होगा। दोस्तों इस हेलीकॉप्टर फैसिलिटी में इंडिया के द्वारा बनाया हुआ लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर का मैन्युफैक्चरिंग किया जाएगा, जबकि आने वाले समय में यहाँ पे मीडियम वेट के हेलीकॉप्टरों का भी मैन्युफैक्चरिंग किया जाएगा। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट, इंडियन नेवी के तरफ से यूक्रेनियन इंजन से अपने आप को शिफ्ट करना। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इंडियन नेवी के द्वारा फिलहाल यूक्रेनियन जो इंजनों का या फिर कहे तो गैस टर्बाइनों का जो इस्तेमाल किया जा रहा है उससे अपने आप को संपूर्ण रूप से शिफ्ट करने का तैयारी किया जा रहा है। और ऑल्टरनेटिव के रूप में इंडियन नेवी के मध्यम वर्ग के जहाजों में जहाँ पे स्वदेशी इंजनों के इस्तेमाल का इरादा रखा जा रहा है, तो वहीं पे बड़े आकार के जहाजों में विदेशी इंजन जैसे कि अमेरिकी और ब्रिटेन के इंजनों का इस्तेमाल का इरादा रखा जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन नेवी में करीबन डेढ़ सौ ऐसे जहाज है जिसमें यूक्रेनियन इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है। और रशिया की तरफ से भी भरोसा दिया गया है कि इन इंजनों को रिप्लेस करने के लिए रशिया की तरफ से भी ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड किया जाएगा, लेकिन इंडिया का फिलहाल फोकस है इंडिजीनियस इंजन जो संभावित कावेरी गैस टर्बाइन इंजनों के बेस पे होगा। हालांकि दोस्तों बड़े जहाजों के इंजनों को लेकर इंडिया विदेशी कंपनियों के साथ इस तरीके के समझौते के तहत आगे बढ़ना चाहता है जिससे कि इंजनों को मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में बनाया जा सके। वीडियो के नेक्स्ट अपडेट, थर्ड नोटाम के पोस्टपोन्ड। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि साल दो हज़ार तेईस के लिए ऑलरेडी इंडिया के द्वारा तीन नोटाम को जारी किया जा चुका है, जिनमें तीसरा नोटाम असल में बारह जनवरी से लेकर चौदह जनवरी के दरमियान का था, पर अब बताया जा रहा है कि ये जो नोटाम है इसे रीशेड्यूल कर दिया गया है और नोटाम को सत्ताईस से उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस के लिए जारी किया गया है। दोस्तों ये नोटाम पहले नोटाम के जैसे ही बे ऑफ बंगाल के उसी क्षेत्र में होगा, लेकिन केवल मात्र इसके समय को ही शिफ्ट किया गया है। पहले नोटाम में ही जानकारी दिया गया था कि इसका एरिया करीबन छह सौ पचास किलोमीटर के लिए होगा। वैसे तो दोस्तों इस मिसाइल के टेस्ट के लेकर कोई जानकारी नहीं है, मतलब नोटाम के अंतर्गत कौन सा मिसाइल टेस्ट होगा ये बताया नहीं गया है, लेकिन माना जा रहा है कि मानिक इंजन के साथ संभावित इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी क्रूज मिसाइल का टेस्ट हो। दोस्तों वीडियो का नेक्स्ट अपडेट, इंडिया और जापान का पहला बायलैटरल एयर एक्सरसाइज। रिपोर्ट के मुताबिक इस हफ्ते इंडिया और जापान का पहला बायलैटरल एयर एक्सरसाइज शुरू होने जा रहा है, जो संभावित बारह जनवरी से लेकर छब्बीस जनवरी के दरमियान हो। और दोस्तों इस एक्सरसाइज को असल में चाइना के बढ़ते हुए मसल फ्लेक्सिंग को देखते हुए ही आयोजित किया गया है।
एक्सरसाइज का नाम वीर गार्डियन 2023 दिया गया है और इसमें इंडियन एयरफोर्स के साथ साथ जापान के एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स हिस्सा ले रहा है। बेसिकली दोस्तों ये जो एक्सरसाइज है ये हिराकू एयरबेस में आयोजित किया जा रहा है और इस एक्सरसाइज के लिए इंडिया के द्वारा अपने चार सुखोई थर्टी एम के आई जेट, दो सी सेवनटीन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और एक इल्यूजन 78 एरियल रिफ्यूलर एयरक्राफ्ट भेजा गया है। जबकि दूसरी तरफ जापान के सेल्फ डिफेंस फोर्स की तरफ से चार एफ टू मतलब एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के जापानीज वर्जन और चार एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाएगा। जापान की तरफ से असल में भारत के साथ इस एक्सरसाइज को इसीलिए आयोजित किया गया है ताकि सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों के साथ अभ्यास करते हुए चाइना के इसी तरीके के एयरक्राफ्टों के खिलाफ अपने काउंटर स्ट्रेटेजी को बनाया जा सके। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट स्पाइडर सिस्टमों का टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल कैपेबिलिटी। दोस्तों राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम की तरफ से निर्माण किया हुआ एयर डिफेंस सिस्टम स्पाइडर को लेकर अब जानकारी दिया गया है कि ये काउंटर टीवीएम मतलब टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल कैपेबिलिटी से जुड़ चुका है। दोस्तों स्पाइडर असल में एक ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम है जो अब तक जमीन से दागने के बाद दुश्मन के aircraft, helicopter, unmanned aerial vehicle और प्रिसिशन गाइडेड म्यूनिशनों को काउंटर कर सकता था। पर राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम की तरफ से इसे अपग्रेड करते हुए अब टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल मतलब शॉर्ट रेंज के बैलिस्टिक मिसाइलों को काउंटर करने का कैपेबिलिटी के साथ जोड़ा गया है। दोस्तों ये भारत के लिए भी सुखद बात इसलिए है क्योंकि इस तरीके के सिस्टम भारत के द्वारा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसे सिस्टम 360 डिग्री के कवरेज के साथ काम कर सकता है और रिपोर्ट के मुताबिक अब तक इन सिस्टमों के पास 40 किलोमीटर के रेंज तक टारगेटों को निशाना बनाने का क्षमता था, लेकिन अब ये बढ़ के करीबन 80 किलोमीटर के रेंज तक हो चुका है। दोस्तों वीडियो का आखिरी अपडेट ताइवान स्ट्रेट से अमेरिकी जहाज का गुजरना। रिपोर्ट के मुताबिक हाल ही में अमेरिकी नेवी के गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर चुंग हुन के तरफ से ताइवान स्ट्रेट के न्यूट्रल वाटर से अपने आप को पास किया गया। और दोस्तों ये महत्वपूर्ण बात इसीलिए है क्योंकि चाइना की तरफ से इसे अपना क्षेत्र कहा जाता है और चाइना इसे लेकर काफी अधिक एग्रेसिव भी है। हालांकि अमेरिका के तरफ से इसे अंजाम देते हुए यह साबित किया गया कि अमेरिका किस तरीके से ओपन और फ्री इंडो पैसिफिक को लेकर सीरियस है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अमेरिकी नेवी के ये जो गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है ये असल में सेवेंथ फ्लीट का हिस्सा है और सेवेंथ फ्लीट को असल में अमेरिका की तरफ से चाइना को काउंटर करने के लिए ही इंडो पैसिफिक रीजन में डिप्लॉय किया गया है। सेवेंथ फ्लीट में इसके अलावा भी कई तरीके के बड़े और महत्वपूर्ण जहाज है, लेकिन एक डिस्ट्रॉयर अगर यहाँ से गुजरा है तो ऑब्वियसली ये चाइना के मुंह के ऊपर एक बहुत बड़ा थप्पड़ है और चाइना के जो एग्रेसिव बिहेवियर है उसके खिलाफ भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।